भारत माता की जैस्री राम जैस्री राम सबागो पडाम एवं मद्य प्रदेश की पवित्र धर्ती से वहां के जो मुख्य मंत्र जी शिवरा सिंग चहौन जी जो हमारे अद्देश स्रीमान बंडी संजय जी को जो आश्रिवाद देने के लिए पदा रहे है मैं उनको शच्च्च्च पडाम करता हूँ आज तेलंगाना में साथवा निजाम तो हमारे पूर्वजों ने देखा है और वो साथवे निजाम को जुकाने वाला भी एक गुजराती सरदार वल्ला भाई पटेल जी थे और एक आटवे निजाम का रूप लेकर जो हमारे तेलंगाना राज जी के जो मुख्य मंत्री अपने आपको जो आटवा निजाम समझ रहे हैं ये मैं मुख्य मंत्री को कहना चाहूंगा कि आज भारती जनता पार्टी का कोई कारे करता डरने वाला नहीं है आज भारती जनता पार्टी के कारेकरता कोई जुकने वाला नहीं है हमारे अद्देख जी बंडी संजे जी को तुमने जो इनलिगल रूप से जो फेक के सज़ाल के जो तुमने सोचा कि अगर मैं अद्देख्ष को जेल पहुचा दूँगा तो कारेकरता डर जाएंगे तो ये वो कारेकरता डरने वाला नहीं है और हमारे बंडी संजे जी पहली बार जेल यात्रा नहीं करें मित्रो उन्होंने समाज के लिए धर्म के लिए देश के लिए जो वो कुछ नहीं थे तब उसे वो जेल यात्रा करते है और ये नवा टेम था हमारे बंडित संजे जी की जेल यातरा का हम समाज के लिए, हम धर्म के लिए जेल जाने को त्यार है हम मुख्यमंद्र को कहना चाहे हमारी डिमांड क्या थी जो तुमने, जो टीचर्स के प्रती, जो तुमने एक जीवो लेकर आवाया जो तुमने गलत जीवों में जो गलत तरीके से जो इंप्लिमेंट किया उसमें चेंजेस के लिए हमारी डिमाइंड थी लेकिन तुमने भय के कारण के भारते जन्ता पार्टी आज एक ताखत के रूप में उबर रही है मुंसिपल एलेक्शन में हमने मुखी खाई है भारते जन्ता पार्टी के कहीं कॉर्परटर जीत चुके है एक दुबा का एलेक्शन आया वहाँ पर उनको हार मिली और एक हुजूराबाद का एलेक्शन आया वहाँ तो उनको जमीन चाटने को मिला है यह सब चीज देखकर उन्होंने सोचा कि आज भारती जन्ता पार्टी को हम नहीं दबाएंगे तो आने वाले समय में हमारे को दिक्कत होगी तो मैं मुख्य मंत्री को कहना चाहूंगा कि आज जो तुमारा जुम था तेलंगा नामे वो जुम सारी जन्ता देख रही है सारी की सारी जन्ता देख रही है इसलिए तुमको अच्छे से समाधान यानि एक कोट को दस हजार एक कोट को बीस हजार तुमने जी एचमसी एलेक्शन में दिया लेकिन जन्ता ने तुमारे पैसे को ठुकराया और भारते जनता पार्टी को आश्रिवाद दिया उसी प्रकार से दो विधान सबा के चुना हुआ है वो विधान सबा चुनों में भी तुमने 50-50 हजार रुपे एक-एक वोट को दिया वो समय पर भी जनता ने तुमारे पैसों को ठुकराया और भारते जनता पार्टी को आश्रिवाद दे कर एक विधायक पहले था अश्तीन विधायक है यानि टिबॉलार जो हमारे बन्नि संजे जी का नारा था के टिबॉलार ये आर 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 तुम्हे विधान सबा में धूल चटाएगा ये हमारे संजे जी का नारा था और मैं मुख्य मंत्री को कहना चाहूंगा जेल कोई हमारे लिए नहीं बात नहीं है जब कॉंगरेस की सरकार्थी वो समय पर भी तुमने कहीं कारे करताओं को भारतिय जन्ता पार्टी के कारे करताओं को फेक एसस जाल के जेल को पहुँचाया लेकिन हम डेरे नहीं आगे बड़ते गए ये जो हमारे बंडी संजे जी है ना एक नाम नहीं एक शक्ती है को कोई नहीं रोक सकता शक्ती को जितना रोकने का प्ष्टन करूगए उतनी शक्ती आगे बढ़ेगी ये मैं कहना चाहूंगा आने वाले समय में भारती जनता पार्टी की सरकार तेलंगाना में बन रही है क्योंकि मुख्य मंत्री की एक आदत है कि वे बार बार सर्वे करवाता है हर सर्वे में मुख्य मंत्री डौन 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 हर सर्वे में तो ये सर्वे में देखा के मैं डौन हो रहा हूं तो जिस कारण डौन हो रहा हूँ, जिस विक्ति के कारण में डौन हो रहा हूँ, वो है भारते जनता पार्टी का अदेख्ष, बंडी संजे, चलो इनको हम जेल को पचाएंगे, लेकिन मुख्य मंतरी, ये बात ध्यान रखना, कि आज तेलंगाना की जनता का आशिरवाद बं मंतरी, बंडी संजे जी को आशिरवाद देने लेके पदारे है, मुए मुख्य मंतरी को कहना चाहूंगा, कि हम से जो टकराएगा, मिट्टी में मिल जाएगा, ये वो भारते जनता पार्टी की सरकार बनने वाली है, तो लंगाना में, आप सब चाहते हैं ना, तो आप सब स चाहूंगा, कि भगवान से हमें प्राटना करना है, कि बंडी संजे जी को इतनी ताखत दे, इतनी ताखत दे, कि इनके सामने कोई भी दुश्मन आए, वो चकना चूर हो जाए